आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आप अपना KTM RC को कैसे CHAPRI बनने से बचा सकते हैं। फर्स्ट एंड फर्स्ट आपको तो कभी भी ये टेल टाइडी रिमूव नहीं करने का है। सेकंड एंड सेकंड आपको ये जो मतलब दिया गया है उसे भी कभी रिमूव नहीं करना है, जो कि टायर नेकेड दिखता है, उसके बाद गाड़ी काफी CHAPRI लगता है।